दिल्ली विधानसभा का स्पेशल सत्र आज से शुरू हो रहा है। ये ऐसा मौका है जब दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिला है। आतिशी नई मुख्यमंत्री के तौर पे विधानसभा में पहली बार आएंगी और एलओपी के तौर पे, नए एलओपी के तौर पे विजेंद्र गुप्ता भी आ, सदन के अंदर होंगे। सर, आ, एक बिल्कुल आ, अलग विधानसभा, बदली विधानसभा लगेगी। नई मुख्यमंत्री के तौर पे आतिशी होंगे, नए एलओपी के तौर पे आपकी वापसी होगी विजेंद्र गुप्ता की, लेकिन क्या सदन में हंगामा पुराना वाला ही होगा?
देखिए, मुद्दे तो जनता के हैं और सवाल ये है कि मुख्यमंत्री नई है पुरानी, ये तो जब कुर्सी उन्होंने अपने बगल में रखी तो उससे सब क्लियर हो गया कि तो सब डम्मी अरेंजमेंट है। मुख्यमंत्री का चेहरा कोई हो लेकिन सरकार तो केजरीवाल की ही कहलाएगी। हाँ, भ्रष्टाचार में लिप्त हैं केजरीवाल, उनकी पार्टी, वो अभियुक्त हैं, जमानत पर हैं, तो शायद अपनी भ्रष्टाचार से ध्यान हटाने के लिए उन्होंने ये सब व्यवस्था की हो। लेकिन हम तो एक बात साफ कहते हैं, इस सदन में जनता के मुद्दों पर चर्चा होनी चाहिए। छह महीने बाद सदन हो रहा है, ये कोई छोटी बात नहीं, वो भी सिर्फ दो दिन का। और इसमें भी अगर जनता के जो सवाल हैं वो ना पूछे जाए, प्रश्नकाल ही नहीं है, तो मुझे लगता है कि केजरीवाल जी ने इस्तीफा दिया है, ये विपक्ष की जीत है, क्योंकि हमने उनको भ्रष्टाचार में एक्सपोज कर दिया। उन्होंने कहा मैं जेल से सरकार चलाऊंगा, तो जेल से भी नहीं चली सरकार, और जब बेल हो गई तो बेल से भी नहीं चली, चल ही नहीं सकती थी, और इसलिए उनको मजबूरी में सत्ता छोड़ दी पड़ी। तो ये विपक्ष का दबाव है कि एक भ्रष्टाचारी सरकार, जिसने आकंठ भ्रष्टाचार में डूबी हुई आम आदमी पार्टी की सरकार आज बेनकाब हो गई है।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि विपक्ष की जीत है, अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन मुद्दे क्या होंगे? आ, क्योंकि सदन शुरू होगा, छह महीने के गैप के बाद शुरू होगा, बहुत सारे लीगल कॉम्प्लिकेशंस थे इसके पहले। आप लोग किन मुद्दों को उठाने के लिए फोकस कर रहे हैं? क्या वो बड़े सवाल हैं जो आप उठाना चाहते
हमने हमने तमाम नोटिस दिए हैं। सीवर की जबरदस्त दिल्ली में समस्या है, गंदे पानी की समस्या है, दिल्ली के अंदर जो निर्माणाधीन अस्पताल है उसमें जो भ्रष्टाचार हुआ है, आज लोगों को दवाइयां नहीं मिल रही हैं। आज दिल्ली के अंदर जल बोर्ड पूरी तरह भ्रष्टाचार में आकंठ डूबा है। नब्बे हजार राशन कार्ड बन सकते हैं गरीबों के, वो बनाए नहीं जा रहे हैं। गरीबों को घर देने के लिए इनके पास घर उपलब्ध हैं, वो वो जर्जर हो रहे हैं, झुग्गी वालों को घर नहीं दिए जा रहे हैं। ये तमाम मुद्दे ऐसे हैं जिनको हम सदन में उठाना चाहते हैं।
हैं? छोटा सा सवाल ये है कि आप लोग अपने मुद्दे तैयार करके आए, लेकिन आम आदमी पार्टी भी अपनी तैयारी के साथ आएगी। आप लोगों पे ही आरोप लगाने की कोशिश होगी कि केंद्र के सहारे शक्तियां छीनी जा रही हैं सरकार की, एलजी के सहारे दिल्ली में काम ठप किए जा रहे हैं, क्योंकि ये पॉलिटिकल नैरेटिव रहा है आम आदमी पार्टी का आ, सदन के बाहर, और अब जब चुनावी साल है ये, तो निश्चित रूप से सदन में आपको भी घेरने की पूरी तैयारी होगी।
हमारा तो सीधा सीधा मुद्दा है, संवैधानिक संकट है। बारह सीएजी की रिपोर्ट क्यों दबाई हुई है? सीएजी की रिपोर्ट टेबल करो, क्योंकि उसमें शराब घोटाले की भी पोल खुलती है और आबकारी नीति पर जो सीएजी रिपोर्ट आई है उसको क्यों दबाया जा रहा है, छुपाया जा रहा है? आपने छठे दिल्ली वित्त आयोग का गठन क्यों नहीं किया? ये भी संवैधानिक संकट है। तो मुद्दे बहुत सारे हैं और अगर सरकार जनता के मुद्दों से भागेगी तो हम इस सरकार को छोड़ेंगे नहीं।
ठीक है, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दिल्ली में विपक्ष ये कह रही है कि विपक्ष की जीत है, अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ा और इंडिकेशन यही है कि विधानसभा सत्र में हंगामा होना तय है। वीडियो सहयोगी जगन्नाथ के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली, आज तक।